Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ, डार्क सर्कल। डार्क सर्कल क्या है, इसके होने के कारण क्या है और इससे हम छुटकारा कैसे पा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे डार्क सर्कल क्या होते हैं। हमारे आंखों के जो चारों ओर काले घेरे पड़ जाते हैं उन्हें डार्क सर्कल कहते हैं, ये तो हम सब जानते हैं। लेकिन इसके होने के कारण क्या है, ये किस किस कारण से हमें हो जाते हैं, तो इसके बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि सबसे पहला इसका कारण है ये जेनेटिक प्रॉब्लम है, वंशानुगत परिवार में अगर ये चला आ रहा है तो फिर ये उनको हो जाती है। तो इसमें भी हम मतलब इसमें भी अगर हम कुछ रेमेडी ट्राई करते हैं तो इससे कुछ हद तक हम छुटकारा पा सकते हैं, लेकिन फिर ये हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं होते हैं। लेकिन अगर ये आपको नहीं थे और फिर हो गए हैं तो इससे आप श्योर छुटकारा पा सकते हैं। तो और मैं इसकी बात करूँगी तो संतुलित आहार में भोजन ना लेना और नींद की कमी, किसी बात को लेके किसी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहना, बहुत ज़्यादा टेंशन रहना, आंसू बहाना, ये बहुत सारे कारण हो सकते हैं dark circles के। स्टूडेंट्स में ज़्यादातर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है क्योंकि वो लोग लेट नाइट तक पढ़ाई करते रहते हैं या फिर अभी के बच्चे मोबाइल गेम में ही अपना ज़्यादा समय बिताना पसंद करते हैं, तो उस कारण भी बच्चों को ये जो टीनेजर होते हैं ना, उनको ये डार्क सर्कल की प्रॉब्लम होती है। तो फिर अब हम मेन टॉपिक है कि इससे हम लोग क्या करें कि छुटकारा पा सकते हैं। तो हाँ, आप इसे श्योर आप हंड्रेड परसेंट छुटकारा पा सकते हैं। मैं पहले ही बोली कि जिनको ये जेनेटिक प्रॉब्लम है उनको हंड्रेड परसेंट छुटकारा नहीं मिल सकता है, कुछ हद तक उनका हर मतलब ठीक हो सकता है, लेकिन ये पूरी तरह से उनको ठीक नहीं होगा। लेकिन जिनको नहीं थे और हो गए हैं डार्क सर्कल तो उनको श्योर इससे छुटकारा मिल सकता है। तो अब बात करेंगे कि उसे हम लोग छुटकारा कैसे पाएंगे। तो इसमें मैं आपको कुछ रेमेडी बताऊंगी, उसको आप 10 से 15 दिन तक ट्राई करें। उसके बाद फिर आप देखेंगे कि धीरे धीरे करके ये अपना रिजल्ट खुद ही लाता है। सर्कल जो है ना वो एक दिन में नहीं आते, वो रेगुलर में थोड़ा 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 करके आते हैं और फिर पूरे आँखों के एरिया को पूरा काला कर देते हैं, जो कि देखने में बिल्कुल अच्छे नहीं दिखते हैं। तो हम क्या करें कि हम डार्क सर्कल से छुटकारा पाएँ। तो ये मेरी रेमेडी जो है ना ये उसी विषय में है, तो प्लीज़ इसको ट्राई करिए और 10 से 15 दिनों तक ट्राई करिए। उसके बाद आपको क्या रिजल्ट आया आप प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
इसमें हमारा पहला इंग्रेडिएंट है एरंड का तेल, जिसे हम इंग्लिश में कैस्टर ऑयल भी कहते हैं। यह डार्क सर्कल में बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें मौजूद फैटी एसिड और मॉइस्चराइजिंग गुण आपकी आंखों के नीचे की त्वचा को पोषण देती है और इन्हें हाइड्रेट रखती है। इसके अलावा यह तेल एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध होती है, जो कि मुक्त कणों से त्वचा की क्षति को रोकता है और एरंड का तेल में मौजूद कोलेजन और इलास्टिन संश्लेषण को बढ़ाने और फाइन लाइनों को कम करने के लिए जाना जाता है। इससे आपकी त्वचा साफ, ग्लोइंग और क्लियर दिखती है। और इसमें हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है दूध। अगर आप कच्चा दूध इस्तेमाल में लाते हैं तो ये और भी अच्छा रहेगा। मैं आपको बता दूं कि दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो कि आपकी त्वचा को टोन करने के साथ ही मृत त्वचा त्वचा की कोशिकाओं को भी एक्सफोलिएट करता है, जिससे कि dark circles तो दूर होते ही है, साथ ही आँखों के नीचे शाइनिंग भी आती है। आप इस दोनों इंग्रेडिएंट को, आप कैस्टर ऑयल को लगभग आधे चम्मच के करीब और दूध को लगभग एक चम्मच के करीब आप ले सकते हैं और दोनों को फिर मिक्स करके अच्छी तरह से टेन मिनट्स के लिए इसे मिक्स करके इसी तरह से रहने दें। आप इसे तुरंत मिक्स करके इस्तेमाल ना करें, आप इसे दस मिनट के लिए यूँ ही रहने दें। फिर दस मिनट के बाद आप इसे फिर अच्छे से फिर से एक बार मिक्स कर दें और फिर अपने फेस को अच्छी तरह से धो ले, साफ़ कर ले और फिर उसे किसी टॉवल की मदद से सुखा ले। उसके बाद फिर अपने दोनों हाथों के फिंगर्स में इस पेस्ट को अच्छी तरह से लेके आप अपनी आँखों के चारों ओर एक बहुत ही सॉफ्ट हाथों से मसाज करें। कभी भी अपने हाथों को प्रेशर देके आँखों पे मसाज ना करें, क्योंकि हमारी आँखों की स्किन जो होती है ना वो बहुत ही सेंसिटिव होती है, जिसे कि हम अगर आप प्रेशर दे के मसाज करेंगे तो वो फिर वैसा रिज़ल्ट नहीं लेके आएगा। तो आप इसे अच्छी तरह से मसाज करें, आँखों के नीचे ऊपर सब तरफ अच्छी तरह से मसाज दें। मसाज देने से आँखों में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और आपकी आँखों में जो डार्क सर्कल है ना उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आपकी आँखों के नीचे और ऊपर की स्किन में शाइनिंग आती है। मैं किसी चीज़ को बर्बाद नहीं करती क्योंकि ये हमारे पूरे त्वचा के लिए ही अच्छा है, तो इसीलिए मैं इसको अपने पूरे चेहरे पर ही लगा लेती हूँ, मैं इसे वेस्ट नहीं करती हूँ। और आपके पास अगर ये घोल बच जाए तो फिर आप इसे अच्छी तरह से फ्रिज में भी रख सकते हैं कवर करके, और फिर आप इसे एक से दो बार यूज कर सकते हैं। और उसके बाद फिर क्योंकि एरंड का तेल बहुत ही चिपचिपा होता है तो इसे कुसुम पानी से ही आप अच्छे से साफ़ कर दें, गुनगुने पानी से अपने चेहरे को साफ़ कर दें। और आप देख सकते हैं कि मेरे फेस पहले से बहुत ज़्यादा शाइनी दिख रही है। तो आपको, आप कुछ दिन इस रेमेडी को ट्राई करिए और अगर आपको कुछ भी फ़ायदा हो तो।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट भी करिएगा। बाय।